नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रावत चौधरी आप सभी का मेरे YouTube channel Yash homeopathic centre Jodhpur में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर कोई भी तरह के इन्फेक्शन से या इन्फ्लेमेशन से आपको निमोनिया डेवलप हो जाता है और उस निमोनिया के कारण आने वाले समय में कॉम्प्लिकेशंस के अंदर हो सकता है कि फाइब्रोसिस हो जाए, हो सकता है लंग्स का पैरालिसिस हो जाए और उन सब के कारण बॉडी के अंदर जो ऑक्सीजन का सेचुरेशन है वो भी कम हो सकता है। तो दोस्तों, किस तरह से कोई भी इन्फेक्शन के कारण जो निमोनिया डेवलप होता है उनके अंदर किस तरह से होम्योपैथिक मेडिसिन आपकी मदद कर सकती है, उसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों, अभी मैंने बोला कि अगर आपको निमोनिया होता है और आने वाले समय में कॉम्प्लिकेशंस हो जाए, ये प्रॉपरली ठीक नहीं हो, तो उसके कारण आपकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो सकती है, जिसके कारण कई बार ये लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन बन सकती है। तो सबसे पहले मैं शॉर्ट के अंदर थोड़ा सा साइंस वाले पार्ट को समझाने की कोशिश करूंगा कि हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन का क्या रोल है और हमारी बॉडी के अंदर लंग्स का क्या काम है और किस तरह से निमोनिया डेवलप हो जाता है, और लास्ट में हम लोग होम्योपैथिक मेडिसिन की बात करने वाले हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें कि हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन का क्या काम है, तो देखिए बहुत शॉर्ट के अंदर मैं आपको एक छोटे से एग्जांपल से समझाऊं। जिस तरह से हमारा घर दोस्तों ईंटों से बना हुआ है, मतलब आप जो एक दीवार देख रहे हो, आप तो एक दीवार देख रहे हो, लेकिन वो दीवार बहुत सी छोटी छोटी ईंटों से बनी हुई है। इसी तरह से हमारी जो बॉडी है, हमारा शरीर, ये बहुत से सेल्स से बना हुआ है। सेल्स होते हैं, सेल्स पे टिश्यूज बनाते हैं, फिर ऑर्गन्स बनता है और इस तरह से हमारी बॉडी आगे से आगे बनती है। लेकिन दोस्तों, जो सेल्स है, जो हमारी बॉडी की सबसे छोटी यूनिट है, सबसे छोटा पार्ट जो सेल है, इस सेल को या आप कह सकते हैं हमारे बॉडी के हर ऑर्गन को रेगुलर कंटिन्यूअसली काम करने के लिए एनर्जी चाहिए होती है। जिस तरह से अभी मैं बात कर रहा हूं, मैं बोल रहा हूं, तो मुझे एनर्जी चाहिए। यही एनर्जी हमारे बॉडी के अंदर हर छोटे से छोटे सेल को हर टाइम चाहिए होती है और जैसे ही वो एनर्जी उस सेल को नहीं मिलेगी तो उसके कारण क्या होगा, उस सेल की डेथ हो जाएगी। तो दोस्तों, वो एनर्जी सेल को कैसे मिलती है, उसके लिए उस सेल को ऑक्सीजन चाहिए कि वहां पे जो भी हम खाते हैं, जो हम फूड्स लेते हैं, उस फूड से हमें एनर्जी मिलती है, उसका मेटाबॉलिज्म हो और वो जो फूड है वो अल्टीमेटली सेल के लेवल पे एनर्जी में कन्वर्ट हो, उस कन्वर्जन के लिए उस सेल को वहां रेगुलर ऑक्सीजन चाहिए। और वो ऑक्सीजन जो है, उस जो एनर्जी का जो प्रोडक्शन का प्रोसेस होता है दोस्तों, उसके कारण जो वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है वो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, जो हमारे लिए वेस्ट प्रोडक्ट होता है। तो अभी तक हमने ये समझा कि हमारी बॉडी के हर सेल को ऑक्सीजन चाहिए जिससे हमें एनर्जी मिल सके काम करने के लिए, और जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो कार्बन डाइऑक्साइड होता है जो हमारी बॉडी से हमें बाहर निकालना होता है, क्योंकि अगर वेस्ट प्रोडक्ट जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका हमारे बॉडी में लेवल बढ़ने लग जाएगा तो नेचुरली कॉम्प्लिकेशंस आने वाले हैं। ये हमने ऑक्सीजन का रोल समझा और किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड बनती है ये मैंने शॉर्ट में समझाने की कोशिश की। दोस्तों, अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि निमोनिया कैसे डेवलप हो जाता है। उसके लिए मैं आपको शॉर्ट के अंदर थोड़ा सा बेसिक आइडिया रेस्पिरेटरी सिस्टम का देता हूं।
दोस्तों हम सब जानते हैं कि जब हम सांस लेते हैं तो नाक से लेते हैं और हम हमारा जो मुंह है, माउथ है, उससे भी ब्रीथ इन कर सकते हैं, यानी सांस ले सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं। तो दोस्तों हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसमें ऊपर यहाँ पर हमारा एक जो है पाइप है, विंड पाइप, जिसको हम ट्रेकिया कहते हैं, साइंटिफिक वर्ड हो गया, हिंदी में जो है आप उसको श्वास नली कह सकते हैं। ये जो ट्रेकिया होता है ये नीचे चल के और हमारी बॉडी के अंदर दोनों पार्ट में, राइट और लेफ्ट साइड के अंदर ट्रेकिया से हमारे दोनों तरफ के लंग्स यानी दो तरह के फेफड़े निकलते हैं। दोस्तों इन लंग्स या फेफड़े की हम बात करें तो जो राइट साइड का लंग्स है इसके हमारे 3 लोब्स हैं और जो लेफ्ट साइड का लंग है उसके अंदर 2 ही लोब है, क्योंकि नीचे फिर वापस हमारा हार्ट आ जाता है। दोस्तों ये लंग्स जो होते हैं एक तरह का स्पंज जो होता है, जिस तरह से हमने स्पंज देखा एक तरह से, उसी तरह का आपका जो लंग्स होता है इसका स्ट्रक्चर होता है और ये पिंक कलर में होते हैं। अब दोस्तों इसको थोड़ा सा लंग्स को अगर हम और डिटेल में समझने की कोशिश करें तो जो हमारा ट्रेकिया है, विंड पाइप जो यहाँ पे आता है, यहाँ से हमारे साइड में क्या करते हैं कि दोनों तरफ के जो लंग्स है उसके अंदर जो ब्रोंकाई निकलता है वो ब्रोंकाई जो है छोटे छोटे पार्ट्स में आगे जाके डिवाइड हो जाता है, जिसको कि हम ब्रोंकियोल्स कहते हैं। और ये ब्रोंकियोल्स आगे चल के और छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, जिसको हम एल्वियोलाई या एल्वियोलस कहते हैं। इनको एयर सैक्स भी कहा जाता है। दोस्तों एयर सैक्स से क्या मतलब हो गया कि ये हवा का वो लास्ट पार्ट है आपके लंग्स का, सबसे माइन्यूट पार्ट है, जो एक तरह से आप कह सकते हो कि जो बलून होता है, गुब्बारा होता है हवा भरा हुआ, उस तरह से बिल्कुल अंदर से खाली होता है और इसके अंदर इतनी एयर भरी हुई होती है। और दोस्तों ये जो एयर सैक्स होते हैं इनके चारों तरफ क्या होता है, जो ब्लड वेसल्स होती है, जो खून की नलिकाएं होती है, कैपिलरीज होती है, उनका एक जाल बिछा हुआ होता है। और वहीं से क्या होता है कि हमारी बॉडी के अंदर आप जानते हैं कि ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो ब्लड में होता है। तो हमारे जो हार्ट होता है, हार्ट क्या करता है कि हार्ट के अंदर जो पूरी बॉडी से जो गंदे वाला ब्लड जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है उसको पंप करता है और हमारे जो लंग्स के अंदर जो कैपिलरीज होगी, जो हमने बताया कि एयर सैक्स एल्वियोलाई है, वहां पर जो है उसको कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड को भेज देता है। और यहां से हम लोगों ने जो सांस ली उसकी एयर जो थी, ऑक्सीजन थी जो अच्छे वाली, वो उस एयर सैक में गई हुई। वहां पे क्या हो गया कि हमारा शरीर, हमारा ब्लड क्या करता है कि जो गंदे वाली जो कार्बन डाइऑक्साइड थी उसको हमारे लंग्स में छोड़ दिया और उसको हम वापस बाहर हमारे वातावरण में छोड़ देते हैं। और जो अच्छे वाली ऑक्सीजन हमने ली वो एयर सेक में पहुंची थी, वहां से ब्लड ने एब्जॉर्ब कर ली, वहां मतलब गैस का एक्सचेंज हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड थी वो उसने दे दी ब्लड ने और ऑक्सीजन अच्छे वाली ले ली, अच्छे वाली ऑक्सीजन को वापस लेके हार्ट के पास जो ब्लड गया वो वापस हमारी बॉडी में सर्कुलेट हो गया। इस तरह से वहां पे गैस का एक्सचेंज होता है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का। दोस्तों हमारी बॉडी के अंदर अगर हम बात करें तो एयर सेक है ऑलमोस्ट 600 मिलियन जो एयर सेक है ये इस तरह के माने गए हैं। दोस्तों ये एयर सेक मैंने बताया कि होलो कैविटी है एक तरह का, लेकिन दोस्तों जब कोई तरह का इंफेक्शन हो गया, इन्फ्लेमेशन हो गया, उस टाइम क्या होता है, इन एयर सेक्स के अंदर वहां फ्लूइड यानी एक तरह का पानी भर जाता है। आगे वाले टाइम में अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लिया गया तो ये आगे चल के पस भी बन सकता है, जिसको कि हम कहते हैं निमोनिया डेवलप होने लगा है, जिसके कारण जो है फाइब्रोसिस होने लगता है, वो डेड आपका पार्ट जो है लंग्स का डेड हो सकता है, लंग्स का पैरालिसिस हो सकता है और ऑक्सीजन का जो होगा फिर बॉडी में कमी होने लगेगी, क्योंकि एयर सेक का जब स्ट्रक्चर चेंज हो गया तो नेचुरली आपका जो एयर का जो ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज था वो होना बंद हो जाएगा तो आपके शरीर के अंदर देखेंगे कि ऑक्सीजन का लेवल गिरता जा रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ता जा रहा है, तो ये हो गया निमोनिया। दोस्तों ये जो इन्फेक्शन है निमोनिया का, ये आपको मतलब आपके दोनों लंग्स में एक साथ डेवलप हो सकता है या शुरू में हो सकता है कोई एक लंग में डेवलप हो और फिर बाद में दोनों लंग्स में डेवलप हो जाए। दोस्तों अगर हम बात करें कि निमोनिया क्यों हो जाता है, तो देखिए हमने बात की निमोनिया होता है इन्फेक्शन और इन्फ्लेमेशन से। तो इन्फेक्शन और इन्फ्लेमेशन आपको कहां से मिल सकता है? दोस्तों हो सकता है कि आपकी बॉडी के अंदर, आपके लंग्स के अंदर कोई तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन पहुंच जाए, आपको कोई तरह का इन्फ्लुएंजा फ्लू हो जाए, यानी कोई तरह का वायरल इन्फेक्शन हो जाए। हो सकता है कि कोई तरह का फंगस का जो इन्फेक्शन है वो भी आपके लंग्स में पहुंच जाए, उससे भी आपको निमोनिया डेवलप हो सकता है। दोस्तों कई बार होता है कि हम ऐसे वातावरण में रहते हैं जहां बहुत ज्यादा डस्ट है, धूल है, धुआं है, तो इस तरह का जो पोल्यूशन होता है उसके कारण भी रेगुलर जो उसको हम इनहेल करते हैं तो उसके कारण भी आपको निमोनिया डेवलप हो सकता है। दोस्तों वो लोग जो कि बहुत ज्यादा स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट, गुटखा, बीड़ी, सिगरेट, इस तरह से जो स्मोकिंग करने वाले जो लोग होते हैं उन लोगों के अंदर भी इसके बहुत ज्यादा चांसेस रहते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि होम्योपैथी के अंदर कौन कौन सी मेडिसिन आती है जो कि आपको निमोनिया के अंदर हेल्प कर सकती है, और जब निमोनिया में हेल्प करेगी, आपने शुरू में ठीक कर लिया या केस आपका आगे भी बढ़ रहा है तो उसके अकॉर्डिंगली आपके लंग्स का अगर फाइब्रोसिस हो रहा है उसमें मदद करेगी, लंग्स के पैरालिसिस होने से बचाएगी। और अगर निमोनिया के कारण आपकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन का सेचुरेशन लेवल कम हो रहा है या कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ रहा है तो उसमें भी आपकी मदद कर सकती है। दोस्तों मेनली क्या होता है कि बहुत से कारण है, उसके अकॉर्डिंगली मेडिसिन चेंज होती रहती है, मेडिसिन के साइंस एंड सिम्टम्स सबके अलग चेंज होते हैं। आप जानते हैं कि होम्योपैथी के अंदर हम बीमारी के नाम से ज्यादा बॉडी के आपके सिम्टम्स और लक्षण होते हैं उसके अनुसार आपके लिए मेडिसिन डिसाइड करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके साथ होम्योपैथी की वो मेडिसिन शेयर करने वाला हूं जिसका कारण आपका निमोनिया डेवलप हो गया, लेकिन अगर उसके हम कारण की बात करें तो हो सकता है कि आपको कोई तरह का वायरल इन्फेक्शन हुआ हो, आपको इन्फ्लुएंजा हुआ हो, उसके कारण अगर आपके लंग्स के अंदर इन्फेक्शन हुआ, इन्फ्लेमेशन हुआ, जिसके कारण आगे चल के अगर आपको निमोनिया हुआ है तो उसकी मैं कुछ मेडिसिन आपके साथ शेयर कर रहा हूं। दोस्तों सबसे पहली मेडिसिन जो मैंने देखा है ज्यादातर केस के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट देती है वो है आर्सेनिक आयोड। दोस्तों आर्सेनिक आयोड को देखा गया है कि ये यूजुअली लो पोटेंसीज में ज्यादा अच्छे रिजल्ट देती है। आप इसको 30 पोटेंसी में यूज कर सकते हैं और रूटीन में बात करें तो 30 पोटेंसी में इसको सुबह, दोपहर, शाम दिन में 3 बार दिया जा सकता है। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन अगर हम बात करें तो वो है Antimonium Ars. दोस्तों Antimonium Ars भी इन्फ्लुएंजा के कारण, कोई भी तरह के वायरल इन्फेक्शन के कारण अगर आपके लंग्स के अंदर निमोनिया डेवलप हो गया तो उसकी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और इसको भी दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम दिन में 3 बार दिया जा सकता है। दोस्तों इसी तरह से हमारी जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है एंटीएम टार्ट। दोस्तों एंटीएम टार्ट भी 30 पोटेंसी में काफी अच्छे रिजल्ट देती है और इसको भी आप दिन में 3 बार यूज कर सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम। दोस्तों ये जो मैंने 3 मेडिसिन बताई, आर्सेनिक आयोड, Antimonium Ars और एंटीएम टार्ट, ये तीनों ही जो है पोटेंसी के अंदर है। तो पोटेंसी की मेडिसिन को आप लेने का तरीका जानते हैं, या तो एक डोज के अंदर 2 to 3 drops, 2 से 3 बूंद डायरेक्टली जीभ पे आप दे सकते हैं, या इसको शुगर ग्लोब्यूल्स के साथ मिक्स करके भी दिया जा सकता है। दोस्तों इसी के साथ में दो मदर टिंचर है जिनको देखा है कि जो निमोनिया और जहां पे अगर वायरल इन्फ्लुएंजा हुआ है उसके कारण हुआ है तो बहुत अच्छे रिजल्ट देती है।
पहला जो मदर टिंचर है वो यर्बा संटा मदर टिंचर। दोस्तों यर्बा संटा मदर टिंचर की रूटीन के अंदर अगर हम बात करें तो 10-10 बूंद दिन में 3 बार दी जा सकती है, 10 बूंद सुबह, 10 बूंद दोपहर और 10 बूंद शाम को। और दोस्तों नेक्स्ट जो हमारा मदर टिंचर हुआ ग्रेंडेलिया रोबस्टा। दोस्तों ग्रेंडेलिया रोबस्टा भी एक बहुत अच्छा होम्योपैथिक मेडिसिन या रेमेडी है जो कि न्यूमोनिया और अगर उसका कारण जो है इन्फ्लुएंजा है, वायरल कोई हुआ है उसके कारण हुआ है, तो ये उसके अंदर एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों ग्रेंडेलिया की भी 10-10 बूंद दिन में 3 बार, सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार दी जा सकती है। दोस्तों ये जो दोनों मदर टिंचर है इनको लेने का तरीका आप जानते हैं कि कोई भी जो मदर टिंचर होता है उसको लेने के लिए आपको एक जो कप होता है उसको वॉश कर लें, क्लीन करें, साफ सुथरा रखें। उसके अंदर आपने मान लीजिए 10 बूंद यर्बा संटा मदर टिंचर डाल दिया, फिर उसके अंदर आप जो है लगभग कम से कम आधा कप से लेके 1 कप तक आप गुनगुना ल्यूकवार्म वाटर उसमें डाल दीजिए और सिप बाय सिप धीरे धीरे करके पीना होता है। इसी तरह से ग्रेंडेलिया रोबस्टा है, इसको भी दे सकते हैं। और अगर दोनों मेडिसिन आप दोनों ही एक साथ मेडिसिन ले रहे हैं तो एक कप के अंदर 10 बूंद यर्बा संटा का डाल लीजिए, 10 बूंद आप ग्रेंडेलिया की डाल लीजिए, आपकी 20 ड्रॉप्स हो गई। उसमें लगभग 1 कप पानी मिला दीजिए और घोंट घोंट करके सिप बाय सिप करके सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार पी सकते हैं। दोस्तों ये कुछ मेन मेन मेडिसिन थी जो मैंने आपके साथ में अगर किसी की बॉडी के अंदर वायरल इन्फेक्शन से इन्फ्लुएंजा के कारण निमोनिया डेवलप हो जाता है और उसके कॉम्प्लिकेशंस आने लगते हैं तो उसके अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है। इसके अलावा भी और बहुत सी मेडिसिन होती है जो एज पर साइंस और सिम्टम्स आपके डॉक्टर आपके लिए डिसाइड कर सकते हैं। इसलिए जैसा मैं हमेशा कहता हूं, कोई सेल्फ मेडिकेशन नहीं करें। ऐसे कॉम्प्लिकेटेड केसेस के अंदर हमेशा कोशिश करें अपने नजदीक में जो होम्योपैथिक डॉक्टर साहब हैं उनको अप्रोच करें, अपना केस प्रॉपरली डिस्कस करें और उनके गाइडेंस में मेडिसिन लें। लेकिन मैं आपको एक कॉन्फिडेंस देना चाहता हूं कि अगर आपको कोई भी तरह का निमोनिया है तो अपने डॉक्टर के टच में रहें, प्रॉपर ट्रीटमेंट लें, डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आज इस वीडियो में जो मैंने आपको जानकारी दी आपको पसंद आएगी और आपके लिए लाभकारी साबित होगी। इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे YouTube channel Yash homeopathic centre Jodhpur को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.